ऐसा रोड और ऐसा माहौल और क्या चाहिए लाइफ में। गूगल मैप ने गलत टर्न बता दिया, अपने को आगे जाना है और 45 किलोमीटर्स यहाँ से सीधा। ये कोई तो टोल नाके का कंस्ट्रक्शन करके रखा है। 5-10 के स्पीड से चल रहा हूँ। Pathetic road conditions really. Hey good morning guys, welcome back to my YouTube channel. तो अभी गुड मॉर्निंग तो नहीं है, ऑलमोस्ट शाम के 4 बज रहे हैं। तो टुडे is Friday और हम लोग निकल रहे हैं Ganpatipule के लिए। वापस कोकण जा रहा हूँ मैं अपनी फैमिली के साथ। तो अभी 4 बजने में 10 मिनट ही बाकी है। तो बेसिकली आज फ्राइडे निकलने का प्लान इसलिए किया क्योंकि लास्ट टाइम जो देवगढ़ का ट्रिप किया था उसमें मैं सैटरडे को निकला था और सैटरडे में पूरा दिन मेरा ट्रैवलिंग में ही निकल गया। तो आज फ्राइडे निकलेंगे और अभी 4 बज रहे तो 10-11 बजे तक पहुंच जाएंगे Ganpatipule. वहाँ पे भक्त निवास में स्टे करेंगे जो कि काफ़ी अफोर्डेबल स्टे है। और मैं आपको बताऊंगा कि वहाँ पे जाके कि रेट्स कितने हैं एंड ऑल that rooms की। तो अभी निकलते हैं फटाफट। और जो रूट मैं लूँगा वो है मुंबई से खालापुर तक जाऊँगा, मतलब एक्सप्रेस हाईवे पकड़ूंगा खालापुर से। खालापुर टोल नाका पास करने के बाद पाली के लिए अपन ऐसा राइट मारेंगे, पाली तक जाएंगे। उसके बाद निजामपुर का रास्ता पकड़ेंगे, उसके बाद मानगांव से बाहर निकलेंगे। मानगांव, महाड़, चिपळूण, खेड़, then आगे संगमेश्वर से, मतलब धामणी से राइट टर्न है Ganpatipule के लिए, if I am not wrong. वो तो आगे जाके पता चलता ही जाएगा क्योंकि ये जो रूट मैं पकड़ रहा हूँ ना थोड़ा सा कम गड्ढे वाला है। वो जो पनवेल और जो नागोटने वाला जो पैच है ना, वो तो पेड़ वाला, वो तो आपको पता ही है, लास्ट टाइम आपने देखा ही था कि कितना खराब है। इसलिए इस बार वो रूट मैं अवॉइड कर रहा हूँ। तो चलो फटाफट निकलते, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और लास्ट सीरीज़ को जो प्यार दिखाया आपने उसके लिए बहुत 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 thank you. और एक चीज़ का मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो कंटिन्यूस शेयर करते रहिए on your WhatsApp groups, on LinkedIn और फेसबुक और Instagram, सब पे शेयर करते रहा कीजिए ताकि चैनल की रीच बढ़ती रहे। अपना टारगेट है इस मंथ में 10,000 सब्सक्राइबर्स अपने पूरे होने चाहिए और ये आपके सपोर्ट के बिना नहीं हो सकता। तो सपोर्ट बनाए रखिए, आपके लिए मैं अच्छा अच्छा कंटेंट लाता रहूँगा। तो चलो फटाफट अभी निकलते हैं। तो फाइनली 6:15 बज गए और हम लोग आ चुके हैं एक्सप्रेस हाईवे पे। ये रोड अपना पुराना रोड के लिए कनेक्ट होता है और ये अभी खालापुर तक अपन कंटिन्यू रखेंगे। खालापुर के बाद पाली के लिए अपन राइट मारेंगे ऐसा। तो चलो जारी रखते हैं। थोड़ा सा अंधेरा है, मैं कोशिश करूंगा दिखाने की। Let's see कितना दिखता है रोड।
तू है सही या मैं हूँ सही, किस पे ये इल्जाम है। आंखें मेरी सपना तेरा, सपने सुबह शाम है। तू है सही या मैं हूँ सही, किस पे ये इल्जाम है, ऐसी लगन।
ऑलमोस्ट 7 बज गए और हम लोग पहुंच चुके हैं खालापुर टोल नाके पे। खालापुर टोल नाका क्रॉस करके थोड़ा सा 500 मीटर ज़्यादा नहीं है, 500-600 मीटर आगे जाके अपने को लेफ्ट मारना है। मैं दिखा देता हूँ आपको लेफ्ट टर्न कहाँ पे हो। थोड़ी सी पतली गली है लेकिन वो रास्ता है। चलो पार करते हैं टोल। ये देखो यही है। तो अभी हम लोग एक्सप्रेस हाईवे छोड़ देंगे और लग जाएंगे पाली वाले रोड पे। थोड़ा सा ये यहाँ पे ना अंदर जाते हुए ऊपर खाबड़ है, पर थोड़ा सा ही है, ज़्यादा नहीं है। तो चलो आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं। अभी अपन ने एक्सप्रेस हाईवे छोड़ दिया है, ऑलमोस्ट 7 ही बज गए। थोड़ा सा आगे एक रेस्टोरेंट है, वहाँ पे मैं सोच रहा हूँ फ्रेश हो जाऊँ, मतलब ऐसे ही चाय वाय मार लूँ या सैंडविच वगैरह मार लूँ, ब्रेक ऐसे ही just for a sake of taking break. तो चलो जारी रखते हैं। चलो भाई आ चुके हैं अपने स्पॉट पे। एग्जैक्टली मतलब उतरने के बाद तुरंत लगता है ये स्पॉट, होटल सुमन। ये प्योर वेज रेस्टोरेंट है और यहाँ पे मतलब आप स्टे भी कर सकते हो, लॉज भी है, एसी लॉज है। चलो ब्रेक लेते भैया, जाते हैं होटल में और कुछ खाते हैं। ये काफ़ी अच्छा है, ये देखो पीछे वड़ा पाव का दुकान भी है, सुमन वड़ा पाव करके लिखा है। So it's a good place. कुछ देखते हैं अभी, सैंडविच वगैरह खाते हैं, सैंडविच और चाय वगैरह कुछ खाएंगे, उसके बाद आगे निकलेंगे। मैं सोच रहा हूँ निजामपुर वाला रास्ता ना लूँ because रात का टाइम है, तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहूँगा, सीधा वाकण की तरफ ही निकल जाऊँगा। चलो चलो भाई, हो गया अपना छोटा सा ब्रेकफास्ट ब्रेक। सैंडविच खा लिया और प्लेन डोसा और 2 चाय, 200 रुपये बिल हो गया। मैं पहले सोच रहा था कि निजामपुर रास्ते से जाऊँ, लेकिन नहीं जाऊँगा क्योंकि फैमिली है मेरे साथ में और वो रास्ता अंदर अंदर से जाता है, तो मुझे रिस्क नहीं लेना है। सीधा भाई चलेंगे वाकण फाटा तक। थोड़ा सा हल्का सा ख़राब है वाकण फाटा से माणगांव तक, देखते हैं अभी कितना ख़राब है। मतलब मुझे तो पता ही है, मतलब 10-15 किलोमीटर का ख़राब पैच है, लेकिन मुझे वो रास्ता याद है, मतलब गूगल मैप डालने की ज़रूरत नहीं है इसलिए। तो वाकण फाटा पे भी रुकेंगे, भजी वजी कुछ रहेगा तो देखते हैं। वाकण फाटा यहाँ से 41 किलोमीटर है, यहाँ से एक्सप्रेस हाईवे एकदम नज़दीक है, 1 किलोमीटर पर ही है। चलो निकलते हैं अभी। तो ये देखो होटल नोवोटेल, ये बेसिकली I think ये इमेजिका का ही होटल लग रहा है मुझे। ये देखो राइट साइड में इमेजिका है, बहुत बड़ा है, पार्किंग लॉट भी काफ़ी बड़ा है। ऑलमोस्ट 8 ही बज गए अभी और वाकण फाटा जो है यहाँ से 41 किलोमीटर दूर है। 8:15 बज चुके हैं और हम लोग आ चुके हैं परळी करके एक टाउन है वहाँ पे, मतलब छोटा सा टाउन है और मतलब सब कुछ चालू है। ये देखो राइट साइड में ज़्यादा दिखेगा नहीं कुछ। चलो आगे बढ़ते, इसके बाद थोड़ी देर में पाली आ जाएगा। पाली का एग्जैक्ट डिस्टेंस मैंने देखा नहीं है क्योंकि रात का टाइम है ना, बोर्ड्स दिख नहीं रहे, that's the issue. तो भाई मैंने सोचा पाली पहुंचने से पहले पेट्रोल भर लेते, पेट्रोल टैंक फुल कर लेते हैं यहाँ पे। चलो दादा टैंक फुल करा, पेट्रोल पेट्रोल ऑटो कट पर्यंत। तो भाई साहब हम लोग पाली में आ चुके हैं। ये देखो ये लेफ्ट टर्न अभी ज़्यादा दिखेगा नहीं, लेफ्ट टर्न है ना पाली के लिए। अब अपन सीधा जाएंगे क्योंकि अपने को जाना है वाकण फाटा। वाकण फाटा तक अपने को सीधा ही सीधा रखना है। ये लेफ्ट टर्न गया पाली के लिए, पाली।
150 मीटर के बाद बाएं मुड़ें।
हाँ ये गूगल मैप मैंने वो निजामपुर वाला लगाया था ना, इसलिए वो 150 मीटर के बाद दाएं मुड़े बाएं मुड़े ऐसा कर रही है, बट अपने को सीधा ही रखना है। तो भाई एक चीज़ बताना तो भूल ही गया मैं, पाली तक रोड की कंडीशन एकदम टॉप नॉच है, मतलब कंक्रीट का ही पैच है but it's really holding the grip, मतलब अच्छी ग्रिप मिल रही है। अल्दो डांबर का होता तो मज़ा आता था, बट ठीक है अभी गवर्नमेंट से ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करने का। चलो जारी रखते हैं वाकण फाटा तक। तो भाई फाइनली आ चुके हैं वाकण फाटा। ये देखो अभी यहाँ पे दिखेगा नहीं, पणजी 438, रत्नागिरी 237 और महाड़ जो है 67 है, और पनवेल यहाँ से 63 किलोमीटर दूर है, और अलीबाग 48। तो चलो गाड़ी यहाँ पे लगा दी है मैंने। भजी पाव के स्पॉट्स बहुत दिखते रहते हैं यहाँ पे। चलो कुछ खाते हैं यार, खाते हैं और ब्रेक भी लेते हैं। तो भाई यहाँ से ना रोड थोड़ा ख़राब है तो थोड़ा सा पेशेंस अपने को रखना पड़ेगा। वाकण से थोड़ा आगे तक ख़राब ही है रोड, तो आगे तक बताऊंगा मैं एग्जैक्टली कहाँ तक ख़राब है। वैसे लास्ट ट्रिप में मैंने बताया था, अभी एक हफ्ते में क्या ही सुधरने वाला है रोड। 9:40 और हम लोग आ चुके हैं खाम करके एक टाउन है वहाँ पे, और डिस्टेंस कवर्ड is 126 kilometres. अभी भी बहुत डिस्टेंस बाकी है, एग्जैक्ट कितना है वो थोड़ी देर में बताता हूँ मैं। चलो रखते जा रही। अभी यहाँ तक था ठीक ठाक ही है रोड, मतलब बीच बीच में डाइवर्जेंस भी आ रहे थे वाकण के बाद, मतलब पाली तक तो अच्छा ही था रोड, पाली पाली नहीं वाकण फाटा तक तो रोड अच्छा ही था। वाकण फाटा के बाद यहाँ तक ओके ओके, मतलब 70% खराब ही है। रात के ऑलमोस्ट 10 बज गए, हम लोग आ चुके हैं अंबेवाड़ी नाका। तो ये अंबेवाड़ी नाका है, यहाँ से आप राइट मारोगे तो आप रोहा जा सकते हो, रोहा जो कि रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में ही आता है, कोस्टल एरिया है। थोड़ा सा सुकून मिला है, मतलब कंक्रीट का ही पैच है लेकिन ठीक है, कंपेरेटिवली it's okay. जो वाकण फाटा के बाद जो था ना वो थोड़ा सा बीच बीच में पेवर ब्लॉक का भी रोड मिला था, तो उसके कंपैरिजन में तो ये तो ठीक है। तो भाई इंदापुर में आ चुके हैं, 10 बज गए और डिस्टेंस कवर्ड is 143 kilometres. गाड़ी का एवरेज थोड़ा कम आया आज, 13.2, चलो जारी रखते हैं, रास्ता ठीक है यहाँ पे 90% ओके। तो भाई माणगांव में आ चुके हैं 10:10। और यहाँ का ना एक चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब रात को, मतलब ये एक्सपीरियंस कर रहा हूँ मैं, होटल्स, रेस्टोरेंट्स, चाय की टपरी, बहुत कुछ ऑप्शंस है आपको। खाली एक ही चीज़ है, रोड पूरा नहीं हुआ है, बट ठीक है चलता है, उतना तो चलेगा। ये देखो ऐसे डाइवर्जेंस बीच बीच में ना आते रहते हैं। तो लोणरे फाटा है ये देखो, यहाँ से आप दापोली और दापोली, मंडनगढ़, मुरुड बीच, बुरुंडी यहाँ पे जा सकते हो, हरणे बंदर भी जा सकते हो। और अपन जाएंगे स्ट्रेट सीधा। चिपळूण ऑलमोस्ट 100, रत्नागिरी 187 और पणजी यहाँ से एग्जैक्टली 390 किलोमीटर्स है। और हम लोग अभी एग्जैक्टली यहाँ से वीर रेलवे स्टेशन दिख रहा है, लेफ्ट में वीर रेलवे स्टेशन है। ऑलमोस्ट 10:40 और हम लोग पहुंच चुके हैं वहूर में, जो कि साहिल नगर से ज़्यादा दूर नहीं है, मतलब 2-3 किलोमीटर ही है। साहिल नगर आपको पता रहेगा ना, जेडी भाई का घर है। लास्ट टाइम जब देवगढ़ का सीरीज हुआ था, फर्स्ट जो एपिसोड है उसमें मैं जेडी भाई से मिला था। तो महाड़ शहर से हम लोग पास हो रहे हैं अभी। तो यहाँ पे ना स्ट्रीट लाइटिंग्स बहुत अच्छी है, मतलब ये देखो आप देख ही सकते हो, काफ़ी मतलब यहाँ पे रोशनी वगैरह अच्छी है, तो गाड़ी चलाने में दिक्कत नहीं होती है। It's a nice one. तो भाई यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रेचिंग ब्रेक के लिए उतर गया था, साहिल नगर में ही हूँ, जेडी भाई के गांव में ही हूँ। यहाँ पे रुक गया था, थोड़ा सा स्ट्रेच करते उसके बाद निकलते। थोड़ा सा ना मतलब पैर वगैरह ऐसा स्ट्रेच करना ज़रूरी होता है, क्योंकि ना गाड़ी चला चला के ना कभी कभी थोड़ा सा गाड़ी चला चला के थोड़ा सा वो फटीक जैसा ऐसा हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेता हूँ यहाँ पे। जस्ट एक टोल नाके से पास हुए, चांडवे खुर्द ऐसा कुछ तो नाम था ऑब्वियसली, और टोल तो लिया नहीं जाएगा। पार्ले, पोलादपुर, खेड़, रत्नागिरी। पार्ले लेफ्ट साइड में है, पोलादपुर, खेड़, रत्नागिरी स्ट्रेट ही है। इस गांव का नाम भी पार्ले बुद्रुक ही है। और जब से महाड़ सिटी छोड़ा है ना भाई साहब, लिटरली रपा रप और चकाचक, मतलब एकदम चुम्मेश्वरी रोड जिसको बोलते हैं ना, वो टाइप का रोड है भाई। ये रास्ता देखो पूरा खत्म ही है। रत्नागिरी यहाँ से 148 दिखा रहा था और चिपळूण 60 किलोमीटर। थोड़ी देर पहले तो एकदम मस्का वाला स्पॉट था, लेकिन अचानक से डाइवर्जन आ गया और पूरा उबड़ खाबड़ रोड था यार। रात के 11:15 बज रहे हैं और हम लोग का डिस्टेंस हो गया 204 घर से, मुंबई से। 11:20 और हम लोग एक घाट सेक्शन में है। तो ये मैं बेसिकली मेरा स्ट्रगल दिखा रहा हूँ, struggle is real actually. वैसे रास्ता क्लियर है, लेकिन सामने से गाड़ी, मतलब सिंगल लेन रोड है बेसिकली, तो सामने से गाड़ी आने का इंतज़ार, गाड़ी गाड़ी मतलब नहीं है, इसका पूरा देख के ओवरटेक करना पड़ता है। रत्नागिरी 150, चिपळूण 61 और भरणे खेड़ जो है 24 किलोमीटर्स है। If I am not wrong this is Kashedi Ghat, if I am not wrong, क्योंकि रात में ना कुछ दिख नहीं रहा है board, but this is Kashedi Ghat, that's for sure. As usual Kashedi Ghat की रोड कंडीशन घटिया, मतलब 90% रोड खराब है, पूरा खराब है भाई। फाइनली कशेड़ी घाट खत्म हो चुका है। पणजी 350, रत्नागिरी 196, खेड़ 19 किलोमीटर्स। होपफुली यहाँ से थोड़ी देर के लिए राहत मिलेगी, मतलब 4 लेन रोड कंटिन्यू होगा ऐसा लग रहा है। मैं चाय की टपरी ढूंढ रहा हूँ, अगर कहीं दिख गई रुक जाऊंगा। तो भाई फाइनली चाय की टपरी मिल गई, छोटी सी है, शेकोटी वगैरह लगा के रुके भैया यहाँ पे। चलो हम भी थोड़ा सेक लेते हैं और चाय पीते हैं। दादा या गावाचं नाव काय? दिवाण खवटी काय? मस्त वाटते शेकोटी, थंडी पडली आहे जरा, छान है। ये शेकोटी के सामने बैठ के चाय पीने का मज़ा ही कुछ और है यार, ज़बरदस्त। भाई सीरियसली बोल रहा हूँ, ये देखो यहाँ पे बैठ के ना लिटरली मतलब दिल खुश हो गया यार, ज़बरदस्त स्पॉट, ज़बरदस्त है, चाय भी ज़बरदस्त है। शेकोटी के बाजू में मस्त पैकी बैठा हूँ अभी, मज़ा आ रहा है, मज्जा मज्जा नहीं लाइफ। ऐसा रोड और ऐसा माहौल और क्या चाहिए लाइफ में, ज़बरदस्त। भाई ये स्पॉट ना मुझे बहुत अच्छा लगा। ये देखो कशेड़ी घाट ख़त्म होते ही एग्जैक्टली लगता है कोकण ठसका नाम का होटल है। छोटी सी टपरी है और छोटा सा घर है, बहुत ही ज़बरदस्त। चाय पिया मैंने यहाँ पे, अभी यहाँ से निकल रहा हूँ, मज़ा आ गया। चलो बढ़ते आगे। 234 किलोमीटर्स कवर्ड और हम लोग आ चुके हैं भरणे नाका खेड़ में। यहाँ से आप दापोली बुरंडी भी जा सकते हो। और टाइम हो रहा है 12:12 एग्जैक्टली, 12:30 बज गए। हम लोग ने कवर कर लिया 254 किलोमीटर्स। पीर लोटे करके कोई तो एरिया था जहाँ पे केमिकल फैक्ट्रीज का ना स्मेल बहुत आ रहा था। It was really bad smell. So this is just beginning of Parshuram Ghat. मतलब वहाँ पे बोर्ड लिखा था इसलिए मैंने आपको बता दिया, वैसे रात को कुछ पता नहीं चल रहा है, बोर्ड के सहारे ही चल रहा हूँ मैं। परशुराम घाट यहाँ से आरंभ हो चुका है अभी। चलो पार करते इस घाट को। चिपळूण सिटी में आ चुके हैं, रात के ऑलमोस्ट 1 ही बज गए और अपना डिस्टेंस बचा है 86 किलोमीटर्स।
तो सावर्डे के बाद ना एक अपने को नीचे उतर के राइट मारना है, तो देखते हैं, let's see. भाई रत्नागिरी 73 किलोमीटर्स है। स्ट्रेचिंग ब्रेक के लिए रुका था, सोचा था यहाँ पे मैगी मिल जाएगी, लेकिन मैगी वगैरह कुछ है नहीं। ये देखो मेन रोड पे ही हम लोग अभी। चिपळूण यहाँ से 12 किलोमीटर है, खेड़ 44 और पनवेल 240। ये देखो ऐसा कुछ होटल है, hotel Gitai, this is in पत्ता कोंडमाळा निवाची वाड़ी। चलो थोड़ा स्ट्रेच करते हैं, उसके बाद निकलते हैं। सावर्डे के आसपास है, थोड़ा सा ना डाइवर्जन है यहाँ पे और रोड थोड़ा ख़राब है। इसके बाद एग्जैक्टली 9 किलोमीटर के बाद अपने को नेशनल हाईवे 66 छोड़ना है और नीचे उतर के राइट मारना है गणपतिपुळे के लिए। तो चलो आगे बढ़ते और देखते और दिखाते भी है आपको। तो भाई अपने को खेरशेत फाटा से बेसिकली खेरशेत फाटा एक मतलब ये है और मतलब लैंडमार्क है, वहाँ से अपने को एक टोल गेट वगैरह दिखाई देता है, वहाँ से अपने को NH 66 अभी छोड़ना है। तो चलो बाहर निकलते उसके बाद बात करते हैं आपसे। गणपतीपुळेला जायचंय, सरळ जाऊन।
सरळ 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 हवे निवली बाटा 45 किलोमीटर इथून आहे.
अच्छा इथून जाऊ, इथून नाही कुठला टर्न?
नाही नाही, हा चुकीचा मॅप दाखवतोय तो.
हा तो मॅप गुगल मॅप दाखवतोय।
हा, तो मॅप चुकीचा आहे तो.
निवळी फाटा ना, 45 किलोमीटर आहे अजून।
निवली फाटा तिथून राईट मार.
ठीक है, thank you दादा, thank you. तो भाई ये गूगल मैप ने गलत टर्न बता दिया, अपने को आगे जाना है और 45 किलोमीटर्स यहाँ से सीधा। ये कोई तो टोल नाके का कंस्ट्रक्शन करके रखा है। तो निवड़ी फाटा से अपने को राइट मारना है, तो चलो निकलते हैं। तो भाई यहाँ पे रुक गए वापस होटल ऋषिकेश में मैगी खाने, थोड़ा सा रुकते उसके बाद निकलते। चलो भाई मस्त मैगी आ गई, बहुत गरम गरम लग रही है, चलो खाते इस पे टूट पड़ते हैं अभी। भाई सीरियसली ये संगमेश्वर का ये जो पैच है ना, लिटरली मतलब इतना फ्रस्ट्रेटिंग है ना, अगर कोई देख रहा है ना सच में यार, ये वीडियो मतलब पहुंचाओ यार कहीं तक, सीनियर ऑफिशियल्स तक। ये देखो यार ये रोड ही नहीं है बेसिकली, घटिया रोड, मतलब the worst case scenario है यहाँ पे, मतलब क्या ही बोलूँ, मतलब <laughs> रोड है ही नहीं बेसिकली। ये देखो फर्स्ट गियर पे गाड़ी चल रही है, 5-10 के स्पीड से चल रहा हूँ मैं, लिटरली 10 मिनट से 5-10 के स्पीड से चल रहा हूँ। Pathetic road conditions really. ये जो लेफ्ट वाला स्पॉट है वो कोल्हापुर और देवरुख भी जाता है, पुणे भी जाता है बेसिकली, और अपने को स्ट्रेट ही जाना है। स्ट्रेट जाके 4.5 किलोमीटर्स के बाद एक राइट, एक एक्सट्रीम राइट टर्न है जो गणपतिपुळे के जो गणपतिपुले के लिए जाता है। तो देखते हैं यार, धुंध देखो कितनी है, मतलब लिटरली विजिबिलिटी ऑलमोस्ट 5% हो चुकी है। तो भाई फाइनली आ चुके हैं उस स्पॉट पे जहाँ से अपने को एक्सट्रीम राइट मारना है। अभी राइट मार के गणपतिपुले कितना है दिखा देता हूँ। यहाँ पे बोर्ड भी है एक, थोड़ा सा ना साइड में लेके पढ़ना पड़ेगा, एक मिनट, ऐसा दिखेगा नहीं। तो ये देखो, ये बोर्ड देखो आप, गणपतिपुले 31, जयगढ़ 43 और मार्लेश्वर 48।
200 मीटर के बाद आप अपने गंतव्य पर पहुंच जाएंगे।
तो चलो चलते भैया, 31 किलोमीटर और है। तो भाई फाइनली पहुंच गए भक्त निवास में, 4:15 बज गए सुबह के। तो आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। नेक्स्ट अब हम लोग कहाँ जाएंगे घूमने वो नेक्स्ट एपिसोड में बताऊंगा आपको, और नेक्स्ट एपिसोड में आपको ड्रोन शॉट्स भी देखने मिलेंगे। तो आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जिनको रोड ट्रिप्स पसंद है। टिल then take care, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।